पाठ सत्वा, नाम, मनुख ने अपने आले द्वाले हर वस्तु जा पाव नू पहचानन लई कोई ना कोई ना दितता है, अजेहे शब्द व्याकरण विच ना मखवोंदे हैं, इत्थे एक गल समझ लेना बहुत जरूरी है कि कई चीजानू असी अपनियां अखानाल वेख स पर कयानों सिर्फ महसूस किता जा सकता है, नाम, दिखाई देनवालियां, दिख, दलीप, मुंबई, हिमाला, परबत, पुस्तक, नदी, कानक, लड़का, दिखाई ना देनवाला, अधिक, प्रेम, नफरत, उत्षा, निराशा, पलाई, सफलता, गुसा, खुशी, इसलिए हर ओ चीज, चाहे ओ दिखाई दिन्दी है, चाहे दिखाई नहीं दिन्दी, हर एक दाव कुझना कुझ ना जरूर हुन्दा है, ए ना ही नाम अखवोंदे हन, नाम दी परिवाशा, जेडे शब्द किसे व्यक्ति, वस्तू, स्थान, जीव, पाब, हालत, आददा, बोध कर वोण, उनानू नाम कैंदे हन, जिवे, राम, गीता, सोना, कणक, जलंदर, खुशी, मिठास, आदी, नाव दियां किसमा, नाव दियां पांज किसमा हुन दियां हन, आम नाव, जाती वाचक नाव, खास नाव, जा निज वाचक नाव, वस्तू वाचक नाव, इकठ वाचक पाव वाचक नाव, आम नाव, जां जाती वाचक नाव, जेड़े शब्द किसे वस्तु, जीव, अते स्थान दी, पूरी जाती, जां श्रेणी दा, बोध करवोन, उना नू आम नाव, जां जाती वाचक नाव केहा जानदा है, जिमें पुस्तक, मनुख, नगर, मोर, लड़ का आदी, खास नाव, जां निजवाचक नाव, जेड़े शब्द तों किसे खास व्यप्ती, खास वस्तु, खास जीव, अते खास स्थान दे नादा, बोध हुनदा है, उसनू खास नाव केहा जानदा है, जिमें शिरी गुरु गुबेंद सेंग जी, अनंदपुर सहब, सत लुज, ब्यास, हिमाला, आदी, वस्तु वाचक नाव, जिना शब्दा तों, तोलन, मिन, जां, मापियां जानवालियां वस्तुआ दे नादा, बोध होवे, उसनू वस्तु वाचक नाव, केंदे हन जिवें सोना, दुद, कणक आदी, इकठ वाचक नाव, जेड़े शब् व्यक्तियां, जीवां, जांगिणियां जानवालियां वस्तुमां दे समूधा ज्यान करवोन उनानू इकठ वाचिक नाव केंदेहन जिवें फॉज, इजड, जमात, सबा, आदी। जेडे शब्द तों किसे पाव, गुण, अते हालत दा ज्यान होवे उसनू पाव वाचिक नाव केहा जानदा है जिवें खुशी, गमी, उदासी, बचपन, जवाननी, आदी। आओ दवराईए, जिना शब्दा तों किसे व्यक्ति, स्थान, पाव, जा, चीज दे नादा पता लगए ओ नाम हुन देहन, समुच्ची जाती दे नानू दस्सन वाले जाती वाचक नाम हुन देहन। किसे खास व्यक्ति, स्थान, चीज दा नादस्सन वाले शब्द ने जवाचक नाम हुन देहन। किसे तोली जा मापी जानवाली चीज दा नादस्सन वाले शब्द वस्तु वाचक नाम हुन देहन। जेडे शब्दां तों किसे दे गुण पाव, हालत, आद दा ज्यान होवे पर नजर ना आवे पाव वाचक नाम हुन देहन।